जय हिंद, वंदे मातरम। दोस्तों, उत्तर प्रदेश में योगी आदित्यनाथ एक्शन के मूड में हैं। पिछले 48 घंटे में 10 बड़े एक्शन ले चुके हैं। रात के 10 बजे ट्वीट किए जाते हैं, केवल नौकरी और वैकेंसी पर बात की जाती है। बच्चों के लिए बहुत अच्छी खबर है, जिन पर बच्चों की मांग थी कि भाई यूपी कांस्टेबल री एग्जाम डेट, नई शिक्षक भर्ती, नया भर्ती का कैलेंडर, रेडियो ऑपरेटर, लेखपाल नियुक्ति, यूपीएसआई 2021 जांच, यूपी ट्रिपल एससी में सुधार और पीईटी या तो खत्म हो या तो कॉमन कट ऑफ। यहां पर ये बच्चों के, एक शिक्षकों के क्या थे, ये सवाल थे, इनको किया जाना चाहिए। आनन फानन में योगी आदित्यनाथ क्या लेते हैं, फैसले लेते हैं। रात के 10-11 बजे ऑफिशियल ट्विटर हैंडल से, बहुत ध्यान से सुनिए, दो मिनट की वीडियो। अगर आप शिक्षक भर्ती की तैयारी कर रहे हैं, आप यूपीपी की तैयारी कर रहे हैं, यूपीएसआई की तैयारी कर रहे हैं, सरकारी नौकरी की तलाश में हर बहन हर भाई यहां ध्यान दें। सरकारी आवास पर विभिन्न विभागों में रिक्त पदों पर चयन प्रक्रिया तेज करने की के लिए शासन स्तर पर वरिष्ठ अधिकारियों की भी बैठक की जाती है। और यह बैठक की जाती है, इसमें क्या होता है, केवल परीक्षाओं पर, केवल वैकेंसी पर बात होती है। चयन परीक्षाओं की सुचिता, पारदर्शिता और गोपनीयता सुनिश्चित करने पर बल देते हुए मुख्यमंत्री जी ने चयन प्रक्रियाओं में व्यापक सुधार पर जोर दिया। भाई चलो जोर दिया, लेकिन सबसे बड़ी बात भर्ती क्या है। भर्ती की प्रक्रिया में सबसे अहम मुद्दा फर्स्ट स्टेज पर हम शिक्षक भर्ती की बात कर लेते हैं, जिसमें प्राथमिक अभी तक अनुपात समानुपात बराबर था, लेकिन अब कह रहे हैं कि प्राथमिक, माध्यमिक, प्राविधिक, व्यावसायिक आदि शिक्षण संस्थानों में शिक्षक चयन की प्रक्रिया में बड़ा सुधार करते हुए हाल ही में उत्तर प्रदेश शिक्षा सेवा चयन आयोग का गठन किया गया है। इसके सदस्य नामित किए जा चुके हैं। अध्यक्ष की नियुक्ति भी यथाशीघ्र कर दी जाएगी। मतलब पूरी तरह से अभी तक शिक्षा सेवा चयन आयोग की बात खुद ट्विटर हैंडल से नहीं होती थी। यहां पर यह कह रहे हैं कि नवगठित आयोग से चयन की कार्रवाई समय से प्रारंभ, यह लाइन बहुत महत्वपूर्ण है और जिस पर शिक्षा सेवा चयन आयोग ये कहता है कि अस्सी हजार से भी ज्यादा, यानी अस्सी हजार से भी ज्यादा जो पद हैं वो भरे जाने हैं शिक्षक भर्ती में। यह ट्वीट आपने 24 घंटे पहले का देखा होगा कि जिन विभागों में नियुक्तियां की जानी है वहां से तत्काल अधियाचन चयन आयोग को भेजा जाए। और सबसे बड़ा जो रात में आता है, क्या रात में ट्वीट आता है यहां पर, कहते हैं युवाओं के हितों के संरक्षण के लिए जो यूपी गवर्नमेंट है वो है संकल्पित है और हर एक युवा की मेहनत, मेधा और प्रतिभा का सम्मान सम्मान है। यहां कहा जाता है कि पेपर लीक अथवा साल्वर गैंग, ये समझ रहे हो ना, जितने भी पेपर लीक होते हैं, चाहे शिक्षक भर्ती आने वाली हो, चाहे यूपी पुलिस आने वाला हो, यूपीएसआई आने वाला हो, कितने भी एग्जाम है, अगर वो लीक से नहीं बचेंगे तो पेपर का कोई मतलब नहीं है, ठीक है ना। क्योंकि नीट जैसे एग्जाम भी देश भर में, आरओ जैसे एग्जाम भी देश भर में क्या हो रहे हैं, लीक हो रहे हैं। तो सबसे मेन पॉइंट है, केवल बच्चों की वैकेंसी पर बात की गई, बच्चों के पेपर पर बात की गई।
दूसरा मुद्दा रात के 10 बजे ही ये क्या है, ये लेते हैं, एक्शन में आते हैं, कहते हैं हर पाली में दो या अधिक पेपर सेट ज़रूरी होने चाहिए। यदि कोई भर्ती यहाँ आने वाले टाइम में महीने दो महीने में होगी, वैकेंसी निकलेगी, उस पर कह रहे हैं कि पेपर के दो सेट होने चाहिए और उससे अधिक होने चाहिए। प्रत्येक सेट के प्रश्न पत्र की छपाई अलग अलग एजेंसी के माध्यम से कराई जानी चाहिए। पेपर कोडिंग को भी व्यवस्थित करने की आवश्यकता है। तलाशी लेने के लिए महिला कर्मियों की तैनाती ज़रूरी है। मैंने कहा चलो ठीक है। और क्या एक्शन होता है? एक्शन नंबर नेक्स्ट आता है और यह भी 11 बजे रात में जो है ट्विटर हैंडल पर आता है और कहते हैं योगी आदित्यनाथ जी ने एक दिन में एक ही परीक्षा कराने पर ज़ोर दिया है। इसके लिए उन्होंने चयन आयोग के अध्यक्षों से बात की है कि भाई परीक्षा जो है वो एक दिन में केवल एक ही परीक्षा होगी, मैक्सिमम दो परीक्षाएँ या मल्टीपल एग्जाम्स हो जाते हैं, पालियों में एग्जाम हो जाते हैं, उनकी बात नहीं होगी क्योंकि लीक के चांसेस ज्यादा होते हैं। उन्होंने कहा कि भर्ती आयोग परीक्षाओं के लिए कैलेंडर समय से जारी करे और इसके साथ ही साथ देखिए यहाँ पर बहुत बड़ा सवाल है कि सारी भर्तियों की जो बात की गई है ये कभी ऐसा कभी नहीं कहते थे, ठीक है ना, बात की गई है तो यहाँ पर सबसे बड़ा मुद्दा ये आता है कि बार बार ये बात रिपीट की जा रही है, कैलेंडर जो है भर्तियों का वो समय से जारी करो और समय से एग्जाम करा लो, पेपर लीक ना हो और भर्ती की नियुक्ति पत्र यानी बच्चों जो को जो नियुक्ति पत्र देना है वो बच्चों को टाइम से मिल जाए, ठीक है ना। एक दिन में एक ही परीक्षा आयोजित कराने पर जोर दिया गया है। ये वाला मैंने आपको बताया था कि किस किस जो है, यानी अभी और है आगे, यहाँ ये बताया था मैंने, यानी पिछले 24 घंटे का पहले का जो हम वीडियो में ऑलरेडी बता चुके थे कि कहां कहां पर भर्तियाँ होने वाली हैं, किन किन में पेपर लीक से बचाना है। 12 ऐसे हैं जिसमें लोक सेवा आयोग है, अधीनस्थ सेवा चयन आयोग है, विद्युत सेवा चयन जो है सेवा आयोग है, सहकारी संस्था पुलिस भर्ती है, शिक्षा सेवा यानी शिक्षक भर्ती है, गृह विभाग है, उच्च शिक्षा विभाग है, ऊर्जा विभाग है, सहकारिता विभाग है, महानिदेशक जो पुलिस महानिदेशक, अपर महानिदेशक, यानी 11 12 पॉइंट। और कहते हैं कि भाई जल्दी से रिक्त पदों का जो ब्यौरा है वो दे दिया जाए, जो पहुँचा भी दिया गया है 8 तारीख को। भर्ती परीक्षा में गड़बड़ी रोकने के लिए क्या है, बनाया जाएगा सख्त कानून। और कहते हैं योगी आदित्यनाथ का स्पष्ट रूप से कहना है कि किसी भी कीमत पर पेपर लीक नहीं होना चाहिए। ऐसे अपराध में लिप्त हर अपराधी के खिलाफ ऐसी कठोर कार्रवाई की जाएगी जो एक नजीर बने हैं। ऐसे मामले में अपराधियों के विरुद्ध कार्रवाई के लिए कठोर कानून लाया जाएगा। ये बच्चों के लिए है, नौकरियों पर है। और एक और बहुत महत्वपूर्ण है, एक महत्वपूर्ण है, उससे पहले यहाँ वीआईपी कल्चर की भी बात करेंगे। ये कहते हैं कि परीक्षाओं की सुचिता के संबंध में आवश्यक सुधार की यह प्रक्रिया तत्काल प्रभाव में लानी होगी। सबसे महत्वपूर्ण पॉइंट है, ठीक है ना। परीक्षा वैकेंसी आना और परीक्षा वैकेंसी आने का कोई मतलब नहीं रह जाता है जब तक उसका एग्ज़ाम सही से ना हो। मान लो कल एग्ज़ाम आ जाए, एक supertet की बात कर लूँ, यूपी पुलिस की बात कर लूँ, लेखपाल की बात कर लूँ, यूपीएसआई की बात कर लूँ, कल आ जाए और आज आ जाए, कल आ जाए और उसका एग्ज़ाम ही किसी को, यानी ऐसे पेपर लीक एक साल्वर गैंग को मिल जाता है जिसमें आपका सिलेक्शन रुक जाएगा भाई, यानी उनका सिलेक्शन हो जाएगा जो वाकई में उसके दावेदार नहीं होंगे। नियुक्ति एवं कार्मिक विभाग द्वारा चयन आयोग से संपर्क संवाद कर यथाशीघ्र इसे लागू कर दिया जाए और नियुक्ति प्रक्रिया में सरलता के लिए ई अधियाचन की व्यवस्था लागू की गई है, इसका उपयोग करें। सभी विभागों द्वारा नियुक्ति के लिए अधियाचन भेजने से पूर्व नियमावली का सूक्ष्मता से परीक्षण कर लिया जाए। ये देखिए बहुत महत्वपूर्ण यहाँ पर एक सवाल है कि भाई सबको बहुत अच्छे से भर्ती निकालने से पहले पूरी तरह से प्रक्रिया में तभी यहाँ पर क्या है, तभी इन्होंने बोला कि हमारे यहाँ ये पद खाली है और भर्ती निकाल दीजिए। तो ये बात पूरी तरह के शाम के छह बजे योगी के पास पहुँच चुकी थी, जो हमने आपको पहले ही वाली वीडियो में बता दिया था। अब यहाँ पर आता है, नेक्स्ट पॉइंट आता है, कहते हैं कि भाई जो आदित्यनाथ, देखिए दिल्ली की सभा को छोड़कर योगी आदित्यनाथ इस समय उत्तर प्रदेश में एक्शन के मूड में है और यहाँ पर सभी अधिकारियों को बुलाते हैं, सभी सेवा आयोग जितने भी आयोग हैं उनको बुलाते हैं और कहते हैं, और साथ ही साथ जितने भी नेता हैं, जितने भी विधायक हैं, विधायक हैं और विधायक पर टिप्पणी क्या है देख सकते हो इस स्लाइड में क्या है, विधायक पर जो टिप्पणी है, नेताओं पर टिप्पणी है, सांसदों पर टिप्पणी है, वो क्या-क्या हो सकती है। कहते हैं वीआईपी कल्चर से दूर रहे मंत्री नेता, जनता के बीच जाकर कराएँ समस्याओं का समस्याओं का समाधान। आदित्यनाथ ने कहा है कि मंत्री हो या अन्य जनप्रतिनिधि, सभी को वीआईपी कल्चर से परहेज करना होगा। फील्ड में जाएँ, समस्याओं को सुने और यहाँ पर क्या है, मुख्यमंत्री कार्यालय तक पहुंचाएँ। इसका रीजन यह था कि अभी तक जितने भी सांसद और जितने भी आ, मंत्रियों को, जितने भी विधायकों को हम लोग ब्यौरा देते थे कि भाई ऐसा है कि सरकार में आप पहुंचाओ, ये मक्कारी करते थे नेता, विधायक और सांसद। क्या करते थे, उस ज्ञापन को ले तो लेते थे, लेकिन उस ज्ञापन को लेने के बाद वो मुख्यमंत्री तक नहीं पहुंचाते थे। अब गा, गाली जैसे हम जैसे बच्चे आ, अगर यानी आप जैसे बच्चे की बात करें और पूरे प्रदेश में जितने भी बच्चे तैयारी कर रहे हैं, ठीक है ना, जो भी शिक्षक है जो ऑफलाइन पढ़ा रहा है, हम भी 2017 से ऑनलाइन पढ़ा रहे हैं, ऑफलाइन पढ़ा रहे हैं, तो हम ये कहेंगे कि हमारे जैसे टीचर भी और हमारे जैसे यानी बच्चे यहाँ पर हमारी जो गुरुजी वर्ल्ड एग्जाम स्टडी की शाखा में है, मिलियंस बच्चे, वो भी इन्हीं को टारगेट करेंगे, जबकि कहीं ना कहीं यानी इनको टारगेट करेंगे, जबकि कहीं ना कहीं अगर ज्ञापन हम लोग देंगे तो हम लोग इनको देंगे, है ना। तो बात सिर्फ इतनी होती है कि अगर जनप्रतिनिधि की जो समस्याएँ हैं, वो बच्चों की समस्याएँ हैं, लोगों की समस्याएँ हैं, वो पहुंचेंगी नहीं नेताओं के द्वारा, सांसदों के द्वारा। ज्ञापन पूरे साल, चार साल, तीन साल देते रहे, तब तक यहाँ पर कोई समस्या का निराकरण नहीं होगा, ठीक है ना? तो ये योगी आदित्यनाथ हार के बाद फैसला लेते हैं और मुझे लगता है कि ये सबसे बड़ा अच्छा टाइम है। सब्सक्राइब कर लें गुरुजी वर्ल्ड एग्ज़ाम स्टडी राष्ट्रहित में। जय हिंद, वंदे मातरम।